जम्रिद् आदर्ष की रैसोई में आपका स्वागत है तो आज मैंने बनाया है मतर पणी ये रेस्टुरेंट स्टायल error इसको बनाना बहुत ही शरल है और मैंने बहुत ही आसान तरीक चलिए स्टार्ट करते हैं मटर पनी ने बना ले के लिए हमें मटर चाहिए आदा किलो मैंने मटर ली थी उसके दाने लिए और यह दो प्याज लिए हैं दो बड़े प्याज और यह 15-20 लेस्ट की कलियां जो मैंने चील के रखे हैं और तीन हरी मेर्च एक टमाटर और दो तेज पत्त तीन तेज पत्ते और मैंने थाइसो ग्राम पनी लिया है इसको मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी और बहुत ही जल्दी बनने वाला मटर पनी नए तरीके से बताऊंगी इस वीडियो में आपको प्याज, ब्लेसुन, हरी मिर्च, टमाटर इन सब का मैं एक पेस्ट बना लेती हूँ पीस के मिक्सी से चलिए तो मैं इनको पीस के फिर आपको दिखाऊंगी कडाई मैंने गैस पर रग दी है अभी हम इसमें सर्सों का तेल लाते हैं यह मैंने सर्सों का तेल लिया है दो बड़ा चमस मैंने सर्सों का तेल लगाया है अभी मैंने जीरा और तेज पात लगा दिये हैं तेज पत्ते डाल दिये हैं यह देखिए जीरा पुनने वाला है कि देखिए मसाला हमारा भूं गया है जीरा अर फेष पस्ते अभी हम इसमें यह मैंने पेष्ट बनाए थे टमाटर लेसुन प्याज बाएं यह सारह हम इसमें डाला दें तो कराई में अभी हम इसके साथ और भी मसाले लगाते हैं एक चमत में हल्दी लेती हूं हल्दी गॉडर एक चमत में लालमेज पॉडर लेती हूं है आधा चमत कराई एक चमत सुखा दनिया पॉडर आदर चम्मच में लेती हूं, एक आदर छोटा चम्मच आदर यह कस्मेरी में लेती हूं अभी में स्वादम साद नमक आलती हूं सारे मसालों निया नमक आलती हूं सारे मसालों मिला लेती हूं मसाला भूं गया हूं अभी हम इसमें मताय डालते हूं मताय दालते हूं मताय कोगी हूं अच्छी से धूं लेते हूं अभी हो लेती हूं आर बेंने mm मताओत जिया अधने प्यूं ज Means अफ लेती हूं ताकि मारी मतर जाए जाए अभी हमें इसे डख देना है देखे प्रांट्स अभी मैं इसको देखते ही हमें तहां तक हमें बतर कशिते हैं अभी कुछ देर के लिए हमें और पकने देना है तक हम और इसको डख देते हैं अभी मसाला हमारा भूं गया है और मतर भी हमारी गल गई है अभी हम इसमें एक गलास पानी लगाते हैं यह देखिए मैंने एक गलास पानी लिया है एक बाउल बरके इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और गयस को तेज कर देंगे थोड़ा इसको उबालाने तक हम रुकेंगे उसके बाद हम पनीर डालेंगे यह देखिए सबजी में हमारे वाला गया है अभी हम इसमें पनीर डालते हैं यह देखिए यह जो कटा हुआ पनीर है हम सारा इसमें डाल देते हैं अभी हमें इसे अच्छे से मिला लेना है सबजी के साथ यह देखिए यह कितना अच्छा बनके तयार हुआ है अभी हम इसको थोड़ी दे और पकाते हैं उसके बाद हम दिखाएंगे यह देखिए पनीर हमारा बन गया है अभी हम इसको अब सर्क करते हैं गार्निश के लिए हम थोड़ा सदनिया डालते हैं इसमें देखिए फ्रेंस मैंने मटर पनीर बना लिया है और उसके साथ मैंने रोटिया बनाई है और थोड़ा सा मैंने सलाद लिया है प्याज और खीरे का यह बहुत ही साधिश्ट लगेगा इस तरह से आप मटर पनीर बनाएंगे आज के लिए इतना है अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे और मेरे चैनल पर जो नए है वो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें कमेट करके बताएं यह कैसा बनाएं तब तक के लिए बाई बाई